हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की EVS का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है the story of Amrita. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे एक बहुत ही स्पेशल ट्री के बारे में और उसी ट्री की वजह से उस विलेज का नाम भी रखा है। ये विलेज हमारे ही कंट्री के राजस्थान स्टेट में है। तो चलो अब हम स्टोरी स्टार्ट करते हैं। This is a story, this is a true story from a long long ago. ये एकदम सच्ची कहानी है जो कि बहुत पुरानी है। ऑलमोस्ट 300 ईयर्स अगो, करीब करीब ये 300 साल पुरानी कहानी है। In a village called Khejadli lived Amrita. Amrita नाम की एक लड़की खेजडली विलेज में रहती थी। उसका ये गांव था। Khejadli village is near Jodhpur in Rajasthan. ये राजस्थान के जोधपुर में एक जगह है। The village got its name because of the many Khejdi trees that grew there. और इस गांव को इसका नाम कैसे मिला? खेजड़ी ट्रीज़ की वजह से। वहाँ पे एक पेड़ उगता है जिसका नाम है Khejdi. The people of this village took great care of the plants, trees and animals. और जो इस गांव के सारे लोग हैं ये बहुत ज़्यादा देखभाल करते हैं वहाँ के प्लांट्स की, बड़े-बड़े ट्रीज़ की और वहाँ पे जितने भी जानवर हैं उनकी। अब वहाँ पे कौन-कौन से जानवर हैं? गोट्स हैं, deer, hares, peacock roamed fearlessly there. और वहाँ पे ये जितने भी जानवर हैं ये सब एकदम बिना डर के इधर-उधर भागते रहते हैं और लोग उनकी केयर करते हैं, वो उनको परेशान भी नहीं करते। गोट हो गया बकरी, हिरन होता है, खरगोश होता है और मोर, ये सारे के सारे जानवर वहाँ पे आसानी से घूमते हैं। The people of the village remembered what their elders used to tell them. वहाँ के जो भी गांव के लोग हैं उन सबको एकदम याद है ढंग से कि उनके जो बड़े हैं वो उनको क्या कहते थे। उनके बड़े जो थे उनको कहते थे अगर पेड़ हैं तो हम हैं, यानी कि जितने भी पेड़ हमारे आसपास हैं जब तक ये हैं तब तक हम सब भी ज़िंदा हैं। Plants and animals can survive without us but we can not survive without them. पेड़ जो हैं और जो जानवर हैं ये सब तो हमारे बिना रह लेंगे, लेकिन हम इनके बिना बिल्कुल नहीं रह सकते। हमको ऑक्सीजन और फूड कैसे मिलेगा? यह है अमृता, ये इसका प्यारा सा गांव है और ये यहाँ पे खेल रही है। अब अमृता के फ्रेंड्स के बारे में जानते हैं। Amrita's friends. Amrita would get up early every morning and greet her friends the trees. अब देखो इस स्टोरी में अमृता के जो दोस्त हैं वो कौन हैं? पेड़, the trees. Amrita हर दिन सुबह उठती थी और वो अपने दोस्तों से मिलने जाती थी। उसके जो दोस्त हैं वो कौन हैं? पेड़ हैं। She would choose a special tree for the day. अब वो हर दिन एक स्पेशल ट्री चूज़ करती थी। She she would put her arms around the tree trunk and whisper to the tree Friend, you are strong and beautiful. You care for us. Thank you tree. I love you very much. Give your strength to me also. अब जो अमृता है वो रोज़ सुबह उठती थी, अपने जो उसके पेड़ जो भी दोस्त थे वो उनसे मिलने जाती थी और वो हर दिन एक नया पेड़ चूज़ करती थी। वो क्या करती थी, जो पेड़ होता था सुबह सुबह उठ के उनको गले लगाती थी, ठीक है, और वो उनको कहती थी कि तुम तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो और तुम बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी हो, आप लोग हमारी इतनी ज़्यादा चिंता करते हो, आप मेरे फ्रेंड हो और इसके लिए थैंक यू सो मच, मैं आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, आप तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो, इसीलिए आप अपनी जो स्ट्रेंथ है वो मुझे भी दो, ठीक है। Like Amrita the other children also had their special trees. जैसे अमृता का स्पेशल पेड़ था, ऐसे ही जो उसके बाकी के जो फ्रेंड्स थे, ह्यूमन फ्रेंड्स, उनका भी स्पेशल ट्री था। They would play for hours in the shade of tree, और वो पेड़ की छाया में बहुत ज़्यादा देर तक ऐसे खेलते रहते थे। अब आपको बोला है is there a place near your house, school और along the road side where trees have been planted. क्या आपके घर, स्कूल और रोड के आसपास कोई जगह है जहाँ पे पेड़ जो हैं वो लगाए गए हैं? Why were they planted there, और वो क्यों लगाए गए हैं? आप बोलोगे they were planted for the for the sake of shade, fruit and for the beautiful view, ठीक है। उनको वो हमें छाया देते हैं फ्रूट्स की वजह से और व्यू बहुत अच्छा आता है। Have you seen anyone taking care of the tree? क्या आपने देखा है कि इन पेड़ों की कोई देखभाल करता है, करता भी है कोई या नहीं करता? Who does this, और अगर कोई देखभाल करता है तो कौन करता है? तो जो माली होता है, गार्डनर, वो इनकी देखभाल करता है। Have you seen fruits on any of the tree? क्या आपने कभी पेड़ पे जो ये पेड़ लगे हुए हैं, क्या आपने इन पे कभी फ्रूट्स देखे हैं? अगर मैंगो ट्री होंगे तो फॉर श्योर देखे होंगे, ठीक है। Who eats these fruits, और ये जो फ्रूट्स हैं वो कौन खाता है? एनिमल्स खाते हैं, बर्ड्स खाती हैं, हम भी खाते हैं। Lalita feels that grass and small plants growing near her school wall have not been planted by anyone. अब जो ललिता है वो देखती है कि जो छोटे-छोटे पेड़ और जो घास है ये तो किसी ने लगाए नहीं है। Do you know any of the places where grass, small plants, trees are growing on their own without being planted by anyone? क्या आपने भी ऐसे कोई पेड़ पौधे देखे हैं जो किसी ने लगाए नहीं है लेकिन खुद से लग गए हैं? ऑफ कोर्स आपने देखे होंगे, जैसे आपने ग्राउंड्स देखे होंगे जहाँ पे आप खेलने जाते होंगे, ठीक है, तो आप लिखोगे yes. Why do you feel they are growing on their own? आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो खुद से ही उग गए हैं, ठीक है।
Why do you feel they are growing on their own? और आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो खुद से उग गए हैं? देखो, जब भी पेड़ कोई उगता है तो क्या होता है, जैसे उसका फ्रूट होता है या उसका जो फ्लावर होता है उसमें ना बीज होते हैं जिसको कहते हैं सीड्स। तो जब कोई एनिमल जो है वो वो फ्रूट खा लेता है तो वो क्या करता है, उसके जो बीज होते हैं वो फेंक देता है। जहाँ पर वो बी बीज फेंक देता है वहीं पे से प्लांट एक नया लग जाता है। या कभी आपने देखा होगा हम कोई भी फ्रूट खा खाते हुए जा रहे होते हैं रोड में या कहीं, तो जो उसका बीज होता है वो हम ऐसे फेंक देते हैं क्योंकि वो हम खाते नहीं हैं, तो वहीं पे आप देखोगे कि नया प्लांट भी उग जाता है। तो इसलिए वहाँ पे प्लांट अपने आप उग जाते हैं। अब हम बात करते हैं trees in danger. Time went by, अब बहुत ज़्यादा टाइम के बाद क्या हुआ कि Amrita was now grown up. अब अमृता जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई थी, मतलब अमृता जो है अब वो बड़ी हो गई है, ठीक है। One day she went to greet her trees. अब एक दिन वो दोबारा से अपने पेड़ों से मिलने जाती है। She saw that there were some strangers in her village. लेकिन वो देखती है कि वहाँ पे उसके जो गांव है वहाँ पे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको वो जानती ही नहीं है, जिनको उसने कभी पहले देखा ही नहीं है। They had axes with them, और उनके हाथों में कुल्हाड़ी है। They said that the king had sent them to cut trees for wood. और वो जो अजनबी लोग हैं वो कह रहे हैं उसको कि हमको तो राजा ने भेजा है, वो चाहते हैं कि हम ये पेड़ काटें और इसकी जो लकड़ी है वो हमें महल में लेके जानी है। The wood was needed for building the king's palace. किस लिए उनको लकड़ी चाहिए थी? क्योंकि उनको जो राजा है उसका महल बनाना था। अमृता वॉज शॉक्ड। अब अमृता को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, ठीक है, वो वो ये सब सुन लेती है और उसको एकदम शॉक लगता है कि ये क्या हो गया। She went to the trees that the man were about to cut. और वह एकदम से वहाँ पे चली जाती है जहाँ पे वो जो स्ट्रेंजर्स होते हैं वो पेड़ को काटने वाले होते हैं। She put her arm she put her arms around the tree and hugged it tightly. अब वो जाती है और पेड़ पे एकदम से चिपक जाती है, ठीक है, पेड़ को एकदम हग कर लेती है, गले मिल लेती है पेड़ से। The man shouted and threatened her but Amrita did not let go of the tree. अब वो जो आदमी है वो उस पर चिल्लाता है कि यहाँ से हट जाओ, मुझे ये पेड़ काटने दो। तो अब वो जो मैन होता है, वो जो आदमी वहाँ पे आए हुए होते हैं वो क्या बोलते हैं, वो चिल्लाते हैं अमृता पे कि यहाँ से हट जाओ, हमें पेड़ काटने दो। लेकिन अमृता हटती नहीं है। The king's man had to follow his order. लेकिन अब जिसको राजा ने भेजा है तो उनको तो पेड़ काटना ही है, है ना। On seeing this Amrita's daughter and hundred of villagers old and young hug the trees to protect them. अब ये सब पूरे गांव वाले देख देख रहे होते हैं तो वो सब आ जाते हैं और वो सब भी ऐसे करते हैं कि हग कर लेते हैं, ठीक है, वो सब के सब पेड़ों से चिपक जाते हैं, उसमें गांव में जितने भी लोग होते हैं। Many people including Amrita and her daughters died to save the trees. और बहुत सारे लोग तो पेड़ों को बचाते बचाते मर जाते हैं, मतलब उनकी डेथ हो जाती है। When the king heard of this he could not believe that people gave up their life for the trees.
जब ये लोग पेड़ की लकड़ियाँ वापस लेके जाते हैं और वो राजा को बताते हैं कि वहाँ पे तो जब हम गए तो ऐसा ऐसा हो गया था, कुछ लोग पेड़ से चिपक गए तो और फिर राजा को तो यकीन ही नहीं होता कि लोग पेड़ के चक्कर में मर गए, लोगों ने अपनी जान दी थी पेड़ को बचाने के लिए। अब राजा खुद उठता है और वो उस गाँव में वापस आता है और वो सोचता है कि मेरे को देखना पड़ेगा कि वहाँ पे क्या है। There he learn about villagers respect for trees and animals. और वहाँ पे उसे पता चलता है कि इस गाँव के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं अपने पेड़ों का और अपने एनिमल्स का, ठीक है। Do you remember what the elders of this village used to say? क्या आपको अब इतना आधा चैप्टर पढ़ने के बाद अभी भी याद है कि जो विलेजर्स थे वो क्या कहते थे? याद है? वो कहते थे, विलेजर्स जो हैं वो कहते थे जब तक पेड़ हैं तब तक हम हैं। Do you think we could survive if there were no trees और नो एनिमल्स? अब आप ये अपनी क्लास में डिस्कस करो। क्या आपको लगता है कि अगर यहाँ इस अर्थ में कोई पेड़ ही नहीं होते और कोई जानवर ही नहीं होते तो हम ज़िंदा रह पाते? नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमें पेड़ से ऑक्सीजन मिलती है और फूड भी मिलता है। The village is protected. The villagers strong feelings for trees affected the king greatly. अब जब राजा उनकी स्टोरी सुनता है गांव वालों की, तो वो उसको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है ये चीज़। He ordered that from then on no tree would be cut and no animal would be harmed in that area. उस दिन वो ऑर्डर दे देता है कि आज के बाद इस एरिया में, इस गांव में कोई भी जानवर नहीं मारा जाएगा और कोई भी पेड़ नहीं काटा जाएगा, ठीक है। Even today almost three hundred years later the people of this area called Bishnois, आज भी मतलब कि तीन सौ साल बाद भी इस जगह के जो लोग हैं उनको बिश्नोई कहा जाता है। They continue to protect plants and animals. वो आज भी पेड़ों की और जानवरों की उतनी ही रक्षा करते हैं। Even though in the middle of the desert this area is green and animals roam freely without fear. पूरे राज-, राजस्थान में मतलब कि डेजर्ट है, तो पूरे के पूरे रेगिस्तान के बीच में ये एक हरा भरा एरिया है। ये एकदम अलग सा आपको एरिया दिखेगा जो एकदम हरा भरा है। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं।
अब आपको नेक्स्ट एक्टिविटी दी हुई है write about any one tree. आपको किसी भी एक पेड़ के बारे में लिखना है। डज the tree flower, जो भी आपने ट्री का नाम लिखा, क्या, क्या वो फ्लावर देता है, क्या उस पर फ्लावर आते हैं, जिसे आप मैंगो लिख सकते हो या बनाना लिख सकते हो, जो भी कोई ऐसा प्लांट जो आप देखते होंगे, कोई ऐसा ट्री जो आप देखते होंगे, उसका आपको नाम लिखना है। Does the flowers remain on the tree throughout the year, क्या उस, अ, जो पेड़ है उसमें हमेशा फूल रहते हैं या, अ, उसके कभी-कभी जो, अ, फूल हैं वो नहीं भी होते। अब हम देखते हैं इसकी एक्टिविटी। इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं। डज the tree flower, जो आपने अब आपको एक एक्टिविटी दी हुई है write about any one tree, आपको किसी भी एक पेड़ के बारे में लिखना है, ठीक है। डज the tree flower, जो आपने पेड़ चूज़ किया है क्या उसमें फूल आते हैं। Does the flowers remain on the tree throughout the year, क्या पूरे साल भर उसमें वैसे ही फूल रहते हैं। In which month do their leaves fall, और कौन सा वो महीना है जिसमें उसकी पत्तियाँ गिरती हैं। अगर पत्तियाँ गिरती होंगी तो वो पतझड़ का मौसम होगा, है ना, और अगर पत्तियाँ नहीं गिरती होंगी तो वो एक एवरग्रीन प्लांट होगा। Do fruits grow on the tree, क्या ये जो पेड़ आपने चूज़ किया है इसमें कोई फल भी उगता है। In which months do they grow, और अगर, अ, do fruits grow on the tree, क्या ये जो आपने पेड़ चूज़ किया है इसमें फ्रूट्स जो फल हैं वो लगते हैं, और अगर लगते हैं तो कौन से महीने में लगते हैं। Have you eaten these fruits, और क्या आपने ये वाले जो फ्रूट्स हैं वो खाए हैं। अब इसमें लिखा है discuss why do people hunt, जो, अ, लोग हैं वो हंटिंग क्यों करते हैं, वो एनिमल्स को क्यों मारते हैं। There are rules against hunting of some animals, people can be punish for hunting, why do you think there is this punishment. अब क्या करते हैं, कुछ लोग होते हैं वो हंटिंग करते हैं, यानी कि वो एनिमल्स को मारते हैं, लेकिन जब जो लोग हंटिंग करते हैं उसके लिए बहुत सारी पनिशमेंट्स भी हैं। तो आपको क्यों लगता है कि ये जो पनिशमेंट्स हैं ये देते हैं हम लोगों को अगर वो एनिमल्स को मारते हैं? देखो अगर हम किसी एनिमल को बहुत ज़्यादा मारते रहेंगे मारते रहेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो जो एनिमल है वो हमारे, हमें दिखना ही बंद हो जाएगा, यानी कि वो जो एनिमल है वो अर्थ से ख़त्म ही हो जाएगा। इसलिए हमें एनिमल्स को बचाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Talk to your grandparents and find out which birds did they see around them when they were of your age. जब आपके जो दादा दादी थे, नाना नानी थे, जब वो आपकी एज के थे तो उन वो कौन सी चिड़िया थी जो वो बहुत ज़्यादा उस टाइम पे देखा करते थे? तो हो सकता है वो स्पैरो होगी, मोस्ट प्रोबेबली वो स्पैरो ही होगी। Have the number of some of these birds become less, क्या ये जो चिड़िया हैं इनका नंबर कम हुआ है? तो आप लिखोगे यहाँ पे yes. Are there some birds और animals which they can not see anymore, क्या ऐसी चिड़िया या कोई एनिमल है जो वो अब इतना ज़्यादा नहीं देखते? तो आप लिख दोगे येस there is, फिर आप लिख दोगे स्पैरो, ठीक है।
Shanti's grandfather told her that when he was a small child, he saw more birds like sparrow and myna than he sees today. शांति के दादा कहते हैं उसको कि जब मैं छोटा था तो मैं बहुत सारी चिड़ियाएँ देखता था, स्पैरो और मैना, ठीक है, जो कि अब बहुत कम दिखती हैं। Can you make two guesses why their number has become less? क्या आप कोई सा भी आप बता सकते हो कि उनका नंबर इतना कम कैसे हो गया होगा उन चिड़ियाओं का? इसलिए क्योंकि एक तो हंटिंग की प्रोसेस बहुत ज़्यादा होती है, दूसरा उनकी फूड अवेलेबिलिटी कम हो गई, ठीक है, due to humans. The khejri tree was the most common tree that grew in Amrita's village. Amrita के गांव में खेजड़ी का जो पेड़ था वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन था, हर जगह पे ये होता था। Which kind of tree can you see a lot of in your area? और ऐसा कौन सा पेड़ है जो आप अपने एरिया में बहुत ज़्यादा देखते हो, ठीक है, ये आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है। Thank you very much.